नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज की वीडियो में हम एटल एक्स्ट्रीम बोक्स में पैन ड्राइव में मीडिया कैसे चलाना इस पर बात करेंगे यह एक्स्ट्रीम बोक्स लगाओ इसमें मैंने पैन ड्राइव लगा दिया इसमें साइड वाली पोर्ट में तो इसमें मैंने एक video file डाल ली है तो इसको हम extreme box में media कैसे play करना है क्योंकि हमारे पास direct कोई भी extreme box में ऐसा option नहीं आता जिससे हम atl hd box की तरह direct media इसमें play कर पाएंगे तो इसमें media play करने के लिए जो सबसे पहले हमें pen drive FAT format में चाहिए जो हमारा atl का hd box है उसमें तो हम direct pen drive लगा के media play कर सकते हैं पर extreme box में ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम direct media को इसमें play कर पाएंगे जैसे हमने के बर कोई apk install करनी होती है या कोई movies ही देखनी पड़ती है वैसे तो led tv में सभी में pen drive का option आता है तो देखिए जैसे पहले हम settings में जाएंगे android settings और उसके बाद device preference में जाके usb storage में जाते हैं यह hp usb drive हमें यहां पर show हो रही है तो इसके menu में कोई भी हमारे पास ऐसा option नहीं है जिससे हम इस pen drive को play कर पाएं या इसके अंदर का media हम देख पाएं atl extreme box में अगर हमने media play करना है तो हमें एक third party app की help लेनी पड़ेगी play store में जाएंगे हम पहले इसके apps games और यह installed app fx तो इसको आप install कर लेंगे मैंने install कर रखिया चलो फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ एक बर सबसे पहले हम remote पे home की press करके apps and games में जाएंगे प्ले स्टोर प्ले स्टोर में जाके हम search option पे जाके fx app है जो इसको search कर लेंगे और install कर लेंगे यहां से हम back करेंगे तो यह हट जाएगा और यह fx file explorer है इसको download कर लेंगे इसमें और भी हैं जैसे यह file commander हो गया explore हो कोई भी आप अपनी मर्जी से download कर सकते हैं मैं यह fx वाली app download कर लेता हूं यहां हम इसको install कर लेंगे तो हमारी यह app install हो चुकी है मैं यहीं से open कर लेता हूं इसको accept allow कर देंगे इसको हम तो इसके यह कुछ screen shots हैं यह देखने के बाद start seven days trial इसको हम यहां पर okay कर देंगे unclick करना तो आप वह भी कर सकते हैं तो देखिए यह file यह app यहां install हो चुकी है और इसका यह interface हमारे सामने है तो यहां पर हम video में चले जाएंगे एक पर मैं back करके आपको दिखा देता हूं कि यह app अब हम कैसे कहां से open करेंगे इसको home key press करने के बाद apps and games तो यह देखिए हमारे पास यह fx file explorer app आ चुकी है इसको open कर लेंगे यहां से तो इसमें यह main storage usb storage सभी formats दे गए है video वगरा तो यहां पर हम usb storage में चले जाएंगे यहां उसके बाद देखिए यह मैंने atl dish feeding के नाम से जो मैंने पहले वीडियो बनाई थी उसकी यह video add कर रखिया इसमें तो चलिए अब मैं आपको इसको यहां से play करके दिखा देता हूं तो देखिए हमारी file play हो रही है इसमें ऐसे हम यहां से apk file हो गएरा या कोई भी video या images हो उनको हम देख सकते हैं तो ध्यान आपने यह रखना है आप इसको लगाते ही pvr की तरह format नहीं करेंगे तब ही इसमें चल पाएगा तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही ता next वीडियो में फिर मिलते हैं ठीक है दोस्त तब तक के लिए bye bye